सामाने चिक साले के मरीजों पे ये राच्किय बाली का माधिरिक विद्याले बड़ा हैदर शाह में बन रहे खाने के समय अचानच सिंसलेंडर ने आग पकल ली और किचन में आग लग गई खाना पका रही महिलाएं आग को देखते जी से बाहर की और भागने लगी लेकिन इस दर्मियान एक महिला आपकी लब्तों में आने से चुलत गई मौके पर मौझूद प्रिंस्पल रामतास गर्ग ने तुरंत CBO दामोदर लाल मीडा को घटना की चानकारी दी CBO मीडा ने खटना की जानकारी पाते तुरंत मौके पर पहुँचे और उन्होंने चलते जलते ही नगर परिशत विभाव तमकल के लिए फोन कर दिया लेकिन इस दर्मियान स्कूल की किचन में आप रखने लगी और उसके अंदर रखा सामान भी खराब हो गया मैंने देखा के जब आपकी सूचना सब लोगों को लगी बाहर भगदर मचीन थी तो ये सर जो कि इस वक्त कोरोना फाटर से को का जाता है मेरे को जो यहां के प्रवारियां सहस्ता प्रदान है कम्यूटी किचन के रामदार्शी उन्हों ने फोन किया कि सर वो सलेंटर महार लगी तो मैं तत्काल जो हमारे कम्यूटी किचन महाराना में जो शस्ता प्रदान है मेरे साथ से प्रवारियां कम्यूटी किचन के वो तुरंत तत्का लेह बर आए और हमने सबसे पहले जो हमारे कमिशनर साहब है उसके लिए फोन किया यहां स्रेंटर में आग लगी जो ड्यालेश मरेश जो अस्प है वो चुले से निकल गई और आग पकड़ दी तत्काल आकर के हमने जो इतने भी यहां पर कर रहे थे मातले कर भी और हमने प्रंट को बलाया और उसके बाद मैं ने भी देखा कि जो यहां की जो सेव का है जो खाना बनाले वाली जो महला है वो बाहर खड़ोंके आपको प्रसोई बनी कैसे लगी आग उसमें तो खाना बन चुका था या बना रहे ते यह खाना किसके लिए बन रहा था यहां सावन को बनना यहां सावन को सावन को कितने सिलिंडर रखे ते अंदर दू रखेते आग लगने के लाद आपने क्या किया अपने अदर बगे हम तो मैं तो आप मतला स्कूल की तरफ से काम करने सेम का है ना तो यह स्कुल की रसोई है आप लोग कितने लोग काम कर रहे थे अंदर खाना बन गया या बन रहा था यह गना सेगने के बाद अचानक शाग बैठेगे आप देख रहे हैं सक्चा न्यूज इंडिया सबसे पहले सबसे टेज